उत्वदेश में नौ सीटों पर उप चुनाव हो रहा है, ऐसे में कटेहरी भी अपने आप में रोचक चुनाव हो रहा है। कर रहे हैं, तो यहां पर उप चुनाव हो है, लेकिन भारतिय जनता पार्टी जितीगी। इसके पहले भी यहां पर विपच्च का विधायक रहा है, तो क्या यहां पर विकास की किती दरकार दिख रही है, आप लोग सरकार में हैं। देखिए, इसके पहले विपच्च के विधायक थे, तो मैं भी इस छेत का विधायक रहा। मैंने इस छेत में कभी नहीं हारा, लेकिन भारतिय जनता पार्टी का अधर्णिय मोदी योगी ने जिस परकार से विकास किया है, किसी ने नहीं किया है, अभी उप मुक्मंत्री जी आये हैं, कटेहरी को गोंद लिये हैं, और विकास होगा, यहां पर हम जब जीत कर जाएं तो हम भी मुक्मंत्री से विकास के लिए और ले आएंगे, यह आदर्स कटेहरी होगी, आदर्स विधान सवा होगी, विकास बहुत हो, लेकिन यह कटेहरी विधान सवा एक पर रोचक चुना, आपने भी कहा कि ओभी यहां से हारे नहीं है, विपच्च के विधायक भी कह थे। 12 में मैं नहीं था लेकिन मैं कटेहरी में जब तीन बार लड़ा तीनो बार जीते। लेकिन कुछ कारण से मुझे सागन जाना पड़ा और पिर मैं भाजपा में आया तो सम्मान भी मिल ला है और अकवरपुर्शे लड़ा है। और मुझे गरीब के बेटे को प्रधान मंत्री, मुक मंत्री और जिलाद धेक्षने मिलकर के जो जिम्मेदारी दी है तो ये गरीब के लोग, हिंदु लोग जो है आपर कमल का फूल खिलाएंगे और मुझे जिताएंगे और भाजपा के हाथ को मजबूत करेंगे, योगी अरूप लगा रहे हैं कि जीला प्रसासन का इस्तेमाल सब्सक्राइब कराय जा रहा है आप लोगों के दोरा पहले अपने गिर्वान में जांकर देखें कि जब सरकार थे तो लोग क्या करते थे आज-प्रसासन कुछ नहीं कर रहा है, जो है हमारी पार्टी हम जो जीत रही है जनता जो है भाजपा की तरफ है जो विकास हुआ जो शम्मान मिला है जो । भुबाड नहीं हो रही है अज हमा गुबा डशा पूर्पी नहीं हुआ इस लिए वह घबड़ा करके इस परकार की बात कर रहे हैं और कोई अन्या नहीं कोई गलग काम नहीं हो रहा हुआ करने के लिए तो आपने सुना कटेरी विदान सब्सक्राइब के उम्मीद्वार जर्मराज निसाद इनका साथ कर पर कहना है कि वो कटेरी से कभी हारे नहीं है और इस बार यहाँ पर बार समाचार अंबेट कर नहीं है और यहाँ नहीं है जए जब बार नहीं हिर नहीं बार झाज़ के लिए दो घराए़ को गया है अँर रहाँ पया जो कि नहीं है आवार